आज आपके लिए एक खास मौके के लिए पर्स लेकर रही हूं और यह जो पर्स बैग जो भी आप कहलें यह हमने बनाया है खासतों पर धार्मी किस्तागों पर जाने के लिए जहाँ पर हमारी कुछ ऐसी चीजें ले जाना मना होता है तो और हुआ उनको बाहर नहीं छोड़ सकते हैं तो इसलिए मैंने यह सोबर सिंपल सा एक बैग बनाया है जिसमें मैंने वन जिप दी है और इसमें मैंने यहां पर दो पाउच दी है चोटे-चोटे अंदर और कोई जिप नहीं है इसमें चश्मा और मॉबाइल रखने के काम आ सकता है बीच में एक स्पेस और है यहां पर बीच में एक स्पेस और है इसके बाद मैंने बैक साइड में भी एक पॉकेट दी है तो यहां पर आप अपने धार्मिक पुस्तक और रख सकते हैं तो यह किवल धार्मिक स्थालों पर जाने के लिए इस तरह से यूस्फूल चीज़ों के साथ मतलब आपका किवल चश्मा है मोवाइल है पैन है या छोटी कोई नोट भूख है या दाय में पुस्तक है यह ले जा सकते हैं तो चाहिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है आज का बैक बताने के लिए समाझ चाहिए नाइन बाए इलावन इंच के टूपीस कुल्टें नाइन बाए नाइन के सबसे पहले हम लेंगे नाइन बाए 11 इंच का वन पीस और जिप और रनर यह हमने 2 इंच डाउन जा करके एक निशान लगाया है अब इसको हमें यहाँ पर कट करेंगे और जिप लगातेंगे इसको जगाने के बाए इसमें अलनर डालेंगे अब इसके बाद हम नाइन बाए नाइन का एक पीस लेंगे और जो नाइन बाए नाइन का पीस है उसको मैंने एक साइड से डबल करके इसके बाए नाइन बाए नाइन का लिया है और इस तरफ अब हम यहाँ पर जोड़ देंगे क्योंकि हमको यहाँ मोड़ना था इसलिए हमने नाइन बाए नाइन का लिया था मोड़नी में पता ने कितना जाए तो पहले हम इसको सिलने के बाद इसको यहाँ पर जोड़ देंगे इसको सिलने के बाद अब इसको हम एकजम हाफ एंड हाफ पर निशान लगाएंगे फोर एंड हाफ इंच पर लाइन कीचेंगे और सिल देंगे यहाँ पर डबल मशीन चलेगी अब दूसरा पीस लेंगे नैन बै नैन का और कुल्टेट पीस इसमें भी हमने यह सबन निच पर निशान लगा रखा है इसको भी उसी तरह से लगा देंगे पूसरा के बाद हम अपनी बैल्ट लेंगे और इसको यहाँ वन इंच की दूरी पर अगातेंगे अब यह जो जिप वाला पीस था इसको चारजब से हम पैकर के सिल देंगे अब इसको यहाँ से खुलेंगे सीधा रखेंगे और यह पैक हमारा कम्पीट हो गया है इसमें अब किनारे किनारे एक फिनिशिंग की मशीन चला देंगे जिससे इसकी मजबूती भी आ जाएगी और जो अंदर की थोड़ी बहुत सी लाइट दिख रहे है वह भी दब जाएगी एक चाप की दूरी से मशीन चला देंगे यह हमारा बैक कम्पलीट हो गया और वन जिप में हमने इसमें तू पॉकेट यहां अंदर दी है और एक फुल पॉकेट यहां पर दी है तो यह बैक जो है खासतार पर जैसे हम लोग कहीं धार्मी किस्तल पर जाते हैं तो वहां पर लेदर का समान ले जाना बना होता है यहां तक की बैटोगर भी उतरवा देते हैं तो पर्स ऐसी चीज है कि हम उसको बाहर नहीं छोड़ सकते हैं तो इससे अच्छा है कि इस तरह के वाइग बनाले स्वोबर सिंपल से किवल खासता पर अधार्म के स्थल पर जाने के लिए तो यह जो अंदर हमने पॉकिट दी है यह तो जिप तो देनी ही पड़ेगी सफटी के लिए और यह जो दो छोटी पाउच हमने दी है यह मोबाइल या चश्मा रखने के काम आएगा यहां पर आप अपनी धार्मिक उस्तव वगारा रख सकते हैं यहां भी कुछ समान अपना रख सकते हैं जो जरूरी है तो इस तरह से इस तरह के बैक बनाले और घर के बड़े बुलगों को दें अपने लिए भी रखें जो सबसंग वगारा में जाती हैं महलाएं आप लोगों पसंद आया हुआ लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें आइकन बेल बिटन दबाना ना भूलें ना देनी फिर कुछ यूसफूल लेकर आएगी नमस्कार